आप देख रहे हैं दर्वे हमाचल वेब टीवी पेश है आज का न्यूस पुलिटर आईए सबसे पहले आपको लेकर चलते हैं आज के मुख्य समाचारों की और कांगणा में मुख्य मत्री का दिल खोल स्वागत जैराम बोले विपक्ष की भूमिका क्या होगी विचार करेंगे मंडी के समेला में सड किनारे खड़ी भिमाचल पत परिपन निगम की बस चल कर राक कपिल शर्मा होंगे इस दियाईजी सेंटर रेज मंडी संजीब गांधी कमानेट जुनका लगाए सांसल अनुराग ठाकर बोले 28 फर्वरी तक दौल्सपूर पहुंचेगी ट्रेन रचनात्मक बिपक्ष की भूमिका निभाएगी कॉंगरिस नेता प्रदिपक्ष मुगेश अगनी उतरी बोले सरकार के हर फैसले पर रहेगी नजर कसौली में शिकारी खुद हुआ शिकार, साथी की गोली लगने से मौत आनी के अंकुष कटोच बने नैशनल बॉलिवाल टीम के कोच हीमाचल में ठंड का कहर जारी, मनाली समेद सोलन बचोरा का पाराशूने से नीचे और अब चलते हैं बिस्तरित समाचारों की और नई सरकार हमारे द्वार, कुछ इसी भावना के साथ जन मानस ने सुमबार को मुख्य मंत्री जैराम ठाकुर का जिरा कांगणा में पहली बार पहुँचने पर स्वागत किया गगल हवायडे पर सुबह से ही लोगों की कतारें लगनी शुरू हो गई थी उनके आने पर गगल से लेकर धर्मशाला तक कई स्वागत द्वार सजाए गए थे मुख्य मंत्री स्वागत के जोश में इतने उत्साहित हुए की स्वेन नाटी डालते नजर आए उनके साथ सारा मंत्री मंदल वो नए बिधायक भी धर्मशाला पहुंचे मंगलवार को नए बिधायक बिधान सबत अफ़ोबन में शफ़त लेंगे गगल में जब सेम से पूछा गया कि आपकी सरकार का दो तिहाई बहुमत है और बिपक्ष के पास एक तिहाई बहुमत भी नहीं है तो क्या आप बिपक्ष के नेता को मानेता देंगे तो मुख्यमत्री ने कहा कि वे इस पर विचार करेंगे और नियमों के नुसार ही फैसला करेंगे बिपक्ष के पास एक तिहाई बहुमत नहीं है तो क्या आप उनको मानेता देंगे नेता प्रतिपक्ष की विचार करें तो इसमें नियम के उनुसार क्या बनता है उस पर ही निरने करें सरकागाट की तहसीर बलतवाड़ा के संबेला बजार में सड़क के किनारे खड़ी सरकारी बस चलकर राख हो गई बस सुंदर नगर डीपों की थी आग रविवार रात 10 वजे के करीब लगी ड्राइवर अमर्जी सिंग वो परिचालक करम सिंग बस से करीब 100 मिटर दूरी पर सो रहे थी हालनकि दमकल कर भी मौके पर पहुँच गए थे लेकिन तब तक बस चलकर राख हो चुकी थी आरन उत्तम चन ने बताया कि बस की किमत 25 लाख के करीब है पुलिस ने मामला दर्जकर अग लगने के कारणों की चानबिन शुरू करती है सांसद अनुराग ठाकुर ने कहा है कि 28 फर्बिस तक ट्रेन को तौलदपुर चौक तक पहुंचा दिया जाएगा वे मवा कोहला और भदर काली में कारेकरताओं से मिलने पहुंचे थे उन्होंने सभी से 219 के लोग सबह चुनाब को तयार रहने के लिए कहा साथ ही पार्टी से जुड़े नए लोगों के सम्मान की बात भी सांसद ने कही कांग्रेस विधायक दल के नेता मुकेश अगनिहुति में सोंबार को कहा कि कांग्रेस पार्टी हिमाचल प्रदेश में रचनात्मक विपक्ष की भूमी का अदा करेगी उन्होंने कहा कि कांग्रेस सरकार के हर फैसले पर नजर रखेगी और प्रदेश में विकास को गतित देने में अपना हर संबब सहुग देगी मुकेश अगनियुति ने कहा कि मुख्यमंत्री जैराम ठाकुर प्रदेश की आर्थिक स्तिती से निपने के लिए केंदर सरकार से बेल आउट पैकेज देने की बात कर रहे हैं जिसमें कांग्रेस भी अपना सहुग देने के लिए तयार है यदि मुख्यमंत्री उचित समझें तो केंदर से आर्थिक मदद प्रापत करने के लिए विवख्ष की निता भी सरकार के साथ मिलकर दिल्ली जाने को तयार है प्रदेश की लोगों ने जो हमें भूमिका दी है सरकार के हर फैसले पे हमारी नजर होगी हर पंग पंग पे नजर होगी और उस भूमिका को हम निश्ची तोर पे निभाएंगे सोलन में कसोली थाना के चवली खड में एक ब्रक्ती अपने ही शिकारी साथियों की गोली का शिकार हो गया मृत्र की पैजान 58 बर्षी लच्छी राम पुत्र जियालाल के रूप में हुई है बताते हैं कि वे 10 साथियों के साथ जंगल में शिकार करने के लिए घात लगाए पैठा था तभी जहडियों में जानवर की आवाजाई का एक शिकारी को शक हुआ तो उसने गोली चला दी गोली जानवर को लगने की ब्याए अपने ही एक साथी लच्छी राम की पीट पर लगी तथा वैं मौक्या पर ही धेर हो गया मन में किसी लक्षे को हासिल करने की लगन और द्रिड इच्छा हो तो कोई भी लक्षे एक ना एक दिन अवश्य हासिल हो जाता है ऐसा ही कुछ कर दिखाया कुलू जिला के आने तहसील के छोटे से काउं कोठी के चौबी वर्षी अंकुष कटोचने अब कुछ स्पोर्ट्स अथर्टी आफ इंडिया में युवा टीम के राष्टी सहाई कोश बने हैं यहां उपलब्दी हासिल करने वाले वे हीमाचिल सहीत पूरे उतरभारत के पहले युवा है हीमाचिल प्रदेश में ठंड का प्रकॉप जारी है हालात ये हैं कि सुंदरनगर कलपा मुंतर कैलांग वो मनाली के सासा सोलन वो विजोरा का नियूंतम तापान भी जमावा बिंदू से नीचे चला गया है हालांकि मौसम विभाग द्वारा समूचे राजे में 14 जनुरी तक मौसम शुष्क बना रहने की उम्मी जताई जा रही है मगर इस दुरान पश्मी भावाओं के सक्रिय हो रहने से कडाके की ठंड का कहर जारी रहेगा सुंबार को मौसम शुष्क बना रहा और ज़्यादा तरक शेतर में चटक धूप खिली रही चंबा में ट्रैफिक बेवस्था दिन प्रती दिन बिग्राल होती जा रही है शेहर में कोई भी पार्किंग नहीं है सिर्फ एक अस्थाई पार्किंग है जिसमें 40 से ज़्यादा गाड़ियां पार्क नहीं हो सकती ऐसे में लोग शेहर की सड़ किनारे गाड़ियां पार्क कर देते हैं उपर से चम्बा शहर में आवैद रेडियों की संख्या भी प्रती दिन बढ़ती ही जा रही है चम्बा में ट्राफिक बेवस्था को लेकर वरिस्ट नागरी पीसी ओवराय कहते हैं कि ट्राफिक की समस्या आए दिन बढ़ती ही जा रही है वहीं पी आज थाकूर का कहना है कि शहर में फुटबात पर चलना मुश्किल है नई सरकार से उवीद है कि जल्द ही नई पारकिंग का निर्मार हो जाए टैक्सी ट्राइवर विपरकुमार कहते हैं कि उन्हें गाड़ी लगाने के लिए जगर नहीं मलती इसलिए सरकार से मागएगी टैक्सी स्टैंड मनाया जाए एक अन्य टैक्सी चालर की यूगल किशोर की अनुसार बारा सालों से चंबा शहर टैक्सी के जाल में फसा हुआ है टैक्सी स्टैंड बना करें कि आज 10-12 साल हो गए यहां पर टैक्सी स्टैंड नहीं सरकार से यह हमीद है कि वो टैक्सी स्टैंड बनाए ताकि लोगों की गाड़ी लगाने के समस्या दूर होए टैक्सी की समस्या को लेकर टीयस पी जितेंडर चौधरी कहते हैं कि टैक्सी सुधार के लिए प्रयास लगातात जारी है वहुमंजिला पार्किंग का प्रस्ताव सरकार को भीजा गया है ट्रापिक के ब्यवस्ता बिकसे दिलाने के लिए हमें पार्किंग स्थाल को बिकसित करना जुरूरी है इसका प्रशासन से पत्रह चार भी किया गया है और शेयर के अंदर कोई ब्यवस्ता पार्किंग की हो सके इसके लिए प्रयास रात है क्यूंकि जो पार्किंग 47 समय अबेलेबल है उनकी केपेस्टी बहुत कम है और मल्टी स्टोरी पार्किंग अगर शैर में कोई दिक्सित की जाए तो समस्या का समधार किया जा सकता है कालकाशिमला रेलवे ट्रैक पर स्थित बडोग रेलवे स्टेशन का नाम करनल बडोग के नाम पर रखा गया है बात 1898 की है इस दोरान कालकाशिमला रेल ट्रैक का कारे प्रक्ति पर था बडोग में सुरंग बनाये जाने का जिम्मा ब्रिटिज सरकार ने करनल बडोग को सु पर्माना लगा दिया जो बर्तमान करंसी के अनुसार लगबग 1500 रुपे के बराबर है करनल बड़ोग इस घटना से काफी शर्मिंदा हुए तथा उन्होंने अपने आपको गोली मार ली सन 1900 में जब करनल बड़ोग सुरंग बनाने में विफल रहे तो इस काम का जिम्मा बर्ते सरकार ने एचेस हिरिंटं को दिया था उन्होंने स्थानिय संत बाबा भलकू की मदद से वर्ष 1903 में सुरंग का काम पूरा किया सुरंग की लंबाई 1143 मीटर है तथा उस समय इसे बनाये जाने की लागत 8,40,000 रुपए आई थी रेलवे स्टेशन का निर्मान बर्टे सरकार ने वर्ष 1903 में पूरा किया था नवंबर 1903 में यहाँ पर पहली रेल यात्रियों को लेकर पहुंची थी शुरुआती दो वर्षों तक भारती यात्रियों को इस रेल में यात्रा किया जाने की अनुमती नहीं थी लेकिन वर्ष 1905 में भारतीयों के लिए भी यात्रा शुरू कर दी गई रेलवे स्टेशन की खास बात ये भी है कि यहाँ पर हिंदू, मुस्लिम और ब्रिटिश अधिकारियों के लिए अलग-लग रेस्ट हाउस हुआ करते थे जो आज भी मौजूद है हिंदू, मुस्लिम के लिए कैंटीन भी अलग-लग थी वर्ष 1864 में जब भारत की ग्रिश्म कालिन राजधानी शिमला को बनाया गया तो इसके लिए कालका शिमला रेलवे ट्रैक का निर्मान किया गया भारत की राजधानी कलकता होती थी जब शिमला ग्रिश्म कालिन राजधानी बनी तो बडोग रेल्वे स्टेशन ब्रिटिश राधिकारियों की पहली पसंद हुआ करता था सरकार के मंत्री और वाइस रायस्तर के अधिकारी यहां पर रेस्ट हाउस में रुपते थे दिवान चंशर्मा इसक शेतर के एक मात्र ऐसे बैकती हैं जो बिते साथ वर्षों से बडोग रेल्वे स्टेशन पर कैंटीन चला रहे हैं बडोग रेल्वे स्टेशन से कई परकार की महत्वण जानकारी इनके पास हैं तो आज हम इनसे बातचित करेंगे बीड़ दो के दो बातचित करेंगे कि कितने वर्षों से आप यह कैंटीन चला रहे हैं हम सार सार दे चला रहे हैं ही रेल्वे टेशन पर रोग उसे पचासी सार की उमद होगी मडी आज के लिए इतना ही मिलते हैं अगली कहानी के साथ आज के बुलिटिन में बस इतना ही देखते रहे बढ़ते रहे दिवे हिमाचल